Karnataka के चिक्कबल्लापुर में pm modi की रैली का 10 साल में 25 करोड़ देशवासी गरीबी रेखा से बाहर निकले, अगले 5 साल तक मुफ्त राशन की मोदी की गारंटी।
पीएम ने कहा है SC-ST-OBC हमारी योजनाओं के सबसे बड़े लाभार्थी। SC-ST परिवार पहले झुग्गी झोपड़ियों में रहने को मजबूर थे, हमारी सरकार ने इन्हें सुविधाएं दी।
महाराष्ट्र के नांदेड़ में pm modi की रैली, पहले चरण में बीजेपी एनडीए के पक्ष में एक तरफा मतदान, 4 जून को होगी ऐतिहासिक जीत।
पीएम का राहुल गांधी पर तंज, का शहजादे के लिए संकट, अमेठी के बाद वायनाड से भी हारेंगे। 26 अप्रैल के बाद शहजादे के लिए ढूंढी जाएगी सुरक्षित सीट।
सोनिया गांधी का नाम लिए बिना पीएम ने साधा निशाना, कहा कांग्रेस नेता हार मान चुकी हैं, तभी तो लोकसभा चुनाव लड़ने की जगह राज्यसभा के रास्ते संसद पहुंची हैं।
pm modi ने कहा इंडिया अलायंस स्वार्थ में डूबा हुआ है, 4 जून के बाद इंडिया अलायंस के लोग एक दूसरे के कपड़े फाड़ेंगे और बाल नोचेंगे।
परभणी की रैली में पीएम का महाविकास अघाड़ी पर निशाना, कहा पिछली सरकार में कांग्रेस और नकली शिवसेना याकूब मेमन की कब्र संवारने में व्यस्त थी।
pm modi ने कहा कांग्रेस एक ऐसी बेल है जिसकी ना कोई जड़ है ना जमीन है, इसे जो भी सहारा देता है उसे सुखा देती है।
राहुल पर pm modi के बयान को लेकर जीतू पटवारी का पलटवार, कहा लोकतांत्रिक व्यवस्था में इस तरह की भाषा पीएम को शोभा नहीं देती।
राहुल को शहजादा कहने पर कांग्रेस नेता दानिश अली का पलटवार, कहा टी शर्ट पहनने वाला शहजादा कैसे हो सकता है जबकि पीएम राजा की तरह 10 लाख का सूट पहनते हैं।
बेंगलुरु में पीएम की रैली को लेकर कांग्रेस का प्रदर्शन, पुलिस ने रणदीप सुरजेवाला समेत कई कांग्रेस नेताओं को हिरासत में लिया।
भीलवाड़ा में अमित शाह की रैली, कहा एक तरफ 12 लाख करोड़ के घपले वाली कांग्रेस है तो दूसरी तरफ मोदी जी हैं जिन पर 25 पैसे का भी आरोप नहीं।
अमित शाह ने कहा सोनिया गांधी का एजेंडा है मेरे बेटे को प्रधानमंत्री बनाओ और मोदी जी का एजेंडा है मेरे भारत को महान बनाओ।
शाह ने कहा पीएम छुट्टी नहीं लेते, लेकिन राहुल और प्रियंका गांधी हर 3 महीने में छुट्टी मनाने विदेश जाते हैं। अभी थाईलैंड से लौटी हैं प्रियंका।
कोटा रैली में अमित शाह का कांग्रेस पर निशाना, कहा 2019 में अगर कांग्रेस की सरकार बनती तो पीएफआई गढ़ होता कोटा, बीजेपी सरकार के कारण खत्म हुआ पीएफआई।
राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में सीएम योगी का रोड शो, भारी संख्या में उमड़ी समर्थकों की भीड़, बीजेपी प्रत्याशी के लिए किया प्रचार।
राजसमंद की रैली में सीएम योगी ने कहा अपने 10 वर्षों में बदलते हुए भारत को देखा है, आज कोई हमारी सीमा में घुसपैठ नहीं कर सकता।
सीएम योगी का दावा, कहा पहले चरण में 102 सीटों पर हुए चुनाव में एनडीए के प्रति रुझान, जनमानस का मत मोदी सरकार के लिए प्रचंड रूप में आया सामने।
मथुरा में बीजेपी प्रत्याशी हेमा मालिनी के प्रचार में उतरी दोनों बेटियां ईशा और आहाना ने चलाया जनसंपर्क अभियान।
मध्य प्रदेश के कई कांग्रेस नेताओं ने बीजेपी का दामन थामा, भोपाल में सीएम मोहन यादव की मौजूदगी में बीजेपी ज्वाइन किया।
सीएम मोहन यादव का बयान, कहा छिंदवाड़ा समेत राज्य की सभी 29 सीटों पर जीतेगी बीजेपी, तीसरी बार बनेगी मोदी सरकार।
सीएम पुष्कर सिंह धामी ने उत्तराखंड की सभी सीटें जीतने का किया दावा, कहा पांचों सीट पर बड़े अंतर से होगी जीत।
केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा का बयान, कहा विश्वसनीयता की कसौटी पर खरा उतरने वाली पार्टी है बीजेपी, संकल्प पत्र हमारा कमिटमेंट।
मालदा में ममता बनर्जी की सभा, कहा बंगाल में कोई इंडी गठबंधन नहीं है, बीजेपी की मदद करने के लिए सीपीएम और कांग्रेस लड़ रही है चुनाव।
ममता बनर्जी ने बीजेपी पर साधा निशाना, कहा नुकसान करने के अलावा बीजेपी ने क्या आज तक किसी का भला किया है।
मालदा में देखा मुख्यमंत्री ममता बनर्जी का अलग अंदाज, स्थानीय कलाकारों के साथ मंच पर बजाया ढोल।
कटिहार की रैली में सीएम नीतीश कुमार के लालू परिवार पर बड़ा तंज, नाम लिए बगैर कहा इतना ज्यादा बच्चा कोई पैदा करता है क्या।
नीतीश ने कहा लालू ने पहली पत्नी को कुर्सी पर बिठाया, फिर बच्चों को आगे किया, ये लोग सिर्फ अपने परिवार के लिए करते हैं काम।
लोकसभा चुनाव को लेकर पहली बार राहुल गांधी और तेजस्वी यादव की रैली। भागलपुर में इंडी गठबंधन के लिए दोनों नेताओं ने वोट मांगा।
भागलपुर की रैली में राहुल गांधी ने कहा हमारी सरकार बनी तो 5 गारंटी खटाखट देंगे, गरीब महिलाओं के खाते में पैसे आएंगे।
राहुल गांधी ने कहा पीएम ने देश में बेरोजगारी फैला दी, बीजेपी को 150 से ज्यादा सीटें नहीं मिलेंगी।
राहुल गांधी ने सत्ता में आने पर अग्निवीर स्कीम खत्म करने का वादा किया, कहा देश में दो तरह के शहीद नहीं चाहिए।
जवानों की शहादत पर राहुल गांधी के बयान पर बीजेपी भड़की। मनजिंदर सिंह सिरसा ने कहा यह असंवेदनशील बयान, पता नहीं इनके किस तरह की मानसिकता।
राहुल गांधी का प्रधानमंत्री पर निशाना, कहा भ्रष्टाचार का स्कूल चला रहे हैं पीएम, एंटायर करप्शन सिस्टम विषय के तहत चंदे का धंधा पढ़ाया जाता है।
निर्मला सीतारमण का राहुल गांधी पर निशाना, कहा सांसद के तौर पर राहुल ने पिछले 5 साल में वायनाड का एक भी मुद्दा नहीं उठाया।
केरल में प्रियंका गांधी ने कहा बीजेपी पूछती है कि 70 साल में कांग्रेस ने क्या किया, तो जवाब है हमने मजबूत लोकतांत्रिक देश का निर्माण किया।
केरल के चलाकुडी में प्रियंका गांधी ने कहा देश पर कर्ज 55 लाख करोड़ से बढ़कर 205 लाख करोड़ हुआ, फिर भी झूठे आंकड़े देकर जश्न मनाया जाता है।
तेजस्वी यादव ने कहा पूरा इंडी गठबंधन एक साथ है, हम साथ काम कर रहे हैं और बिहार में इस बार हमारे पक्ष में अच्छा रिजल्ट आएगा।
बीजेपी नेता रविशंकर प्रसाद ने कहा बिहार की सभी 40 सीटें जीतेंगे, मोदी जी गरीबों, पिछड़ों, अति पिछड़ों के नेता।
दिल्ली में कांग्रेस की बैठक में संदीप दीक्षित और कन्हैया कुमार में बहस, सूत्रों से खबर, संदीप ने कहा कन्हैया के चलते कांग्रेस के प्रदर्शन पर पड़ रहा है असर।
कांग्रेस नेता सचिन पायलट का बयान, कहा साउथ में साफ और नॉर्थ में हाफ होने जा रही है बीजेपी।
हैदराबाद में चुनाव प्रचार के दौरान बीफ शॉप पहुंचे असदुद्दीन ओवैसी, लगाए बीफ शॉप जिंदाबाद के नारे, प्रचार के दौरान का वीडियो वायरल।
ओवैसी के बी वाले बयान पर निर्मला सीतारमण का निशाना, ओवैसी और उनके भाई ऐसे एक्सट्रीम भाषण देने में माहिर हैं, उनके राजनीतिक बयान हमेशा अभद्र होते हैं।
हैदराबाद से बीजेपी विधायक टी राजा सिंह का असदुद्दीन ओवैसी पर हमला, कहा हिंदू समाज की भावना के साथ खेल रहे हैं ओवैसी।
आंध्र प्रदेश के अनकापल्ली में सीएम जगन मोहन रेड्डी का रोड शो, वाईएसआर कांग्रेस के प्रत्याशी के लिए प्रचार।
बीजेपी में शामिल हुए पंजाब कांग्रेस के नेता तेजेंद्र सिंह बिट्टू, बीजेपी नेता विनोद तावड़े और केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने दिलाई सदस्यता।
पंजाब में कांग्रेस को एक और झटका, बीजेपी में शामिल हुई विक्रमजीत चौधरी की माता करमजीत कौर चौधरी, जालंधर से पूर्व सीएम चन्नी को टिकट देने पर नाराज।
मुर्शिदाबाद में अधीर रंजन चौधरी के चुनाव प्रचार के दौरान लगे गो बैक के नारे, लोगों ने जमकर किया विरोध।
उमर अब्दुल्ला का दावा, उधमपुर सीट हार रही है बीजेपी, पूछा अनंतनाग सीट से चुनाव क्यों नहीं लड़ रही है पार्टी।
अनंतनाग में महबूबा मुफ्ती ने किया प्रचार, कहा आज का मुद्दा सड़क, पानी और बिजली नहीं बल्कि जम्मू कश्मीर को पुरानी पहचान दिलाने का है।